आप सब्सक्राइब के बढ़ते में प्रभाव को देखते हुए, राजी सिर्कान में ओन्लाइन क्लासे इसे आपकी ओन्लाइन क्लासेश चलाए चाहिए। आपकी ओन्लाइन क्लासेश के दोरान आपका ब्यस्की पॉस्टियर का जो फॉर्ट पेपट है, वाजा सिर्गावर समाथ पाटी सिर्यर के दिदर हो है, और उनेट वापस सब्सक्राइब की वाजा सत्ता और समाथ, लुपिट अल्दा साहँ का प्रशाओ चेह, इस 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 इ जो में को आगे बढ़ाते हैं मैं आपको 10-point complete करवा देखुएंग। और 10-point में जो जो आपकी सप्कोपिक है, वो में आपको complete करवा देखुएंग। तो सबी इस point को देखे एक है, जैसा कि हम ये 5-2 निपीस को पड़ा है, आज हम 4 निपीस इसनी को पड़ा है। तो 1-point है, इसी 2-1-point है. यानिकि भाषा और शेकर के अग्ले जमन, यानिकि भाषा और सेकर के अग्या सम्भन कोन्स होते हैं, यासे कि विवित प्रकार के भाषाओं के आधार पर, विवित प्रकार के भाषाओं के आधार पर, यानिकि विवित प्रकार के भाषाओं के आधार पर, यानिकि विवित विवित प्रतार की भाष्णों के आधार पर की शैत्विशेश की परचार विवित प्रतार की भाष्णों के आधार पर की शैत्विशेश की परचार विवित प्रतार की भाष्णों के आधार पर की शैत्विशेश की परचार विवित प्रतार विवित प्रतार की भाष्णों बोलने के तरीके से उसके हाव पाउने, उसके बोलने के तरीके से उसके परचान करनेगा यानि कि कैसे राजस्तानी भाष्या का लोग, यानि कोई चाक्र लख्रों में गता है और राजस्तानी भाष्या को जानने वाला वही चाक्र लख्रों में है तो वो चात्र को जान जाएगा कि यह जिसका शेत्र विजेश रखस्तानी वाशाथा है यह दिवित रखा कि वाशों के आदार पर वेक्ठी की पैचाम होती है वेक्ठी के शेत्र की पैचाम होती है इसके आधार पर चाहत एग इंश्रेब को परजान देरी, इसके आधार आधार पर चाहत एग इंश्रेब को परजान देरी, इसके आधार आधार पर चाहत एग इंश्रेब को परजान देरी, इसके आधार आधार पर चाहत एग इंश्रेब को परजान देरी, इसके आधार आ अपने संवंतनों के साकार्ट can be killed कि जैसे कि मां दीजिए आप कप्षा-कप्षा में बचारण के साय है इस बने हम व्यवें यह विलिब प्रणा के साय हमें और कुछ चाधर विशेश से ही, कोई दुसरा इस्रूमेंट में आपकी क्लास में बेठ होपा है, तो आप भासा के आदार पर एक भीजमे को परचानों के, और एक भीजमे को परचान कर, आपको जो कुशिद देगी, आपको जो प्रसनयत आप होगी, तो वह परНу सच को किसके आदार अदार हो, और आफो मद सी पुछ होती कि ए कि ए मेरा शेक थी वुषेश का भई है DAN जेसे आराम से आप संपर्थ बनासके हो एक बिनसे संपर्थ बनाएं सह मिट्रता बनांकर जब हम फिनकों पूइक काम हो तो आप अपने शेति पूशेश में भी जा सकते हैं तो इसके आदार पर भाशा के आदार पर आपने तो एक उसरी चात्रों को पहचाना इसके आदार पहचाना भाशा के आदार पर नेक्स थार्ड पॉइंट थार्ड पॉइंट बाउसर के सिर्फ होती है इसके आदार पर चात्रों के शेकर को पजान कर वेहार के बार में अशेकर के शेकर के सिर्फ हाँ वक्ijke मधासि शेकर बॉआपा के बाउसर आसे उतार आधोप पेना है, इसनताका डर्सपन, इसमें पेंग ठाया, तो वो हो के चान ले लेगी, इसके आदार वासा और शेतर के आदार, याना की अन्निका अधारी का मने रतुपर वासा त़ुप पेचाने मा लेकिन वासा की आदा ऑार हarna लेकिृ रता, चात्र को उसके शेतर के आ तो इस अन्यगों पूपर इस चाथरों के पैशान के आस हैगा कि वो छात्र अने को पूपर तो चेकर के आदा आपक इस चाहतर के पैशान होती है नेफ्ट किसी में पोड़ते, किसी की अंतर पोड़ते, बाशा की सरता एंवं बोच घंबेता के आपार्णा बाशा की सरता एंवं बोच घंबेता के आदार पर शेत्र घंबेता के पेचार करना यानि कि बाशा की सरता एंवं बोच घंबेता के आदार पर भी शेत्र घंबेता के पेचार करना इस प्रकार से कि भाशा की सरल्ता यो बहुत गम्रीता के आधार बर भी कुछ भाशाइ भ्यापा कुरूप से प्रोंप से प्रोंपी जाती है तब उनका शेटर में विस्तार होता है, यानि कि वासा के सरल के अधारबर और वो दिवंबेता के अधार में, जो वासा सरल होती है, जो जानने लोग होती है, उस वासा के अधारबर, जो वासा के अधारबर जो विस्तार के जाती है, उनका विस्तार के शेटर होता है, यान उसको बोलते रहे हैं, वो अपनी मातर भशा में या फिर अपनी शेत्रों बोल ना प्थे मातर भशा में बोलनाता है यानि उसे जबस्थ को अच्छे समंझ सकते हो का आप आप जिस मासा का पियों को झाज़ गों कै, पोहर खशा सराद और आप जब में तो गोगी लेकि जाया को ईकि Il खुल्च होगी इसकी शपेशा जाति जड़ा को बद्शा को भगी ज Самी को बरिध बदी बोला जाए उने पिरहा हे किसी तना कि हमान गास तानी ह Snis हुट्पहगदा उसी प्रभालती हिंदी प्रगात जाती है थो यह प्रगा से जाती हैं, हुट जय से भब जलीrecht भंदी बॉछते हिंदी बॉछला है, भुछला है टवला है यानि कि आपको हिंदी भाषा बोलने बाले वेट कहीं भी किसी विशेश में आपको मिल जाएगे और हिंदी भाषा का है यह आपको सब्सक्राइब करते हैं इस प्रकार से संस्कुत का तो इस्तान होता है और नगणे दे रूपन होता है को इस प्रकार रार नहीं प्रकार कारते हैं कि संस्कुत भाषा को देखा जाए तो प्रकार नहीं कि प्रकार या साय। अर्जणामे काम में दोयारि इस प्रतापली कहा जा सकता है कि भाषा एक और शेत्र एक चीछ बुद्श्च के प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष बुद्शे प्रभवावित करते है याना कि भाषा और शोय डूसले वो प्रक्ष और अंप प्रक्ष में शोय प्रबावित करते यहां एक होगो। भाषा तो खात्त में भाषा को या खुर्णो लगती हैं बहाशा शेत्र बिषिष्टिव के अरखर वेक्टे की प्रंगो दिच्टिफ करती नग्यानिकि जिस शेत्र बिषिष्ट में एधिते वेक्टी उस बहाशा को बोलने बाले हुगे तो आप बश्कार कम और श्कितर का है विस्तार ते, यानि कि जौत को संभाव में मार्वाडी शेतर का, मार्वाडी भाशा का, मार्वाडी शेतर से जो भाशा बोली ताथी, उस मार्वाडी भाशा का शेतर के विस्तार ते है, अब का आप के जिए में दिवासा कोती हो, आप सब लोग क्यों कोती हो, मार्वाडी पर आप लोगों को जो समझ में आती तो आप मारबाडी शेटर तक्षा तक्षा में वापने लेगें पर तक मारबाडी भाशा को बोलने वाले रेटियों कितका या पर पहुलेगे अपेच्छा मियाने मेलाई लेगे इस प्रकार आपसेट आपका यू 10 पॉइंट था वाशा और शेटर के बने समझ यह कंप्लेट हुआ अब यू टॉटिक पढ़ीगे वाशा अपर तब तक के लिए सबी रेश्टरफित रहेंगे घरबर करिए और अपनी पढ़ाएं को चाहिए कर देदेगे अबस्कार